लोकसभा चुनाव 2024 का बिगुल बज चुका है और रोज नए समीकरण पैदा हो रहे हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं Kanpur पे सपा के कद्दावर विधायक अमिताभ बाजपेई, उनसे कुछ मुद्दों पे बात कर लेते हैं। अमिताभ जी, सबसे पहला सवाल तो यही है कि एक समय जिस पे हमला किया करते थे, हमलावर हुए करते थे, आज उन्हीं के साथ गलबैया डाल के बैठना पड़ रहा है एक साथ मंच पे, तो ये दिल का मिलन है या चुनावी मिलन है?
किसको, किससे हम लोग ऐसा झगड़ा?
समाजवादी पार्टी की बात कर रहे हैं।
ये पार्टी का किससे झगड़ा रहा है? हम लोग देखिए, पार्टियां नीतियों पे काम कर रही हैं, विचारों पे काम कर रही हैं। हम लोग की नीति सेकुलर है, हम लोग सभी धर्मों को सम्मान करते हैं और सबको साथ लेके चलने में यकीन करते हैं। हम लोग गरीबों की मदद करने में यकीन करते हैं। तो ऐसे और लोग जो हमारी विचारधारा से जुड़ना चाहें, जो गरीबों की मदद करना चाहें, सब धर्मों को सम्मान करना चाहें, उनसे हमारा कोई विरोध नहीं होता। उन सब लोग हम लोग साथ लेके चलने में कोई परेशानी नहीं, हम लोग आसानी से चल सकते हैं, क्योंकि अब लक्ष्य बड़ा है। आज सबको दिखाई पड़ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को बयालीस परसेंट वोट मिला इस देश में और अट्ठावन परसेंट वोट उनके खिलाफ था, लेकिन वोट बढ़ जाने के कारण भारतीय जनता पार्टी ने उसका लाभ उठाया है। तो या जो अट्ठावन परसेंट वोट बैंक वाली जो पार्टियां थीं, वो पार्टियां आपस में एक हो गई हैं, उन्होंने दिल बड़े किए हैं और व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाओं को पीछे छोड़कर सब एक हो गए हैं। जब बड़े नेता सब एक हो गए तो नीचे स्तर सबको एक हो ही जाना है और ये अट्ठावन percent vote bank Bharatiya Janata party को इस बार उखाड़ फेंक के सत्ता से बाहर करेगा।
अगर हम Kanpur की बात करें तो लोकसभा जो सीट है वो कांग्रेस के खाते में गई है और एक प्रत्याशी के तौर पे आलोक मिश्रा का नाम आया, आपके खुद के नंबर से भी लिस्ट जो आई थी उसमें ये था, लेकिन अभी तक आधिकारिक तौर पे उसकी कोई पुष्टि नहीं हुई है, कोई लिस्ट नहीं आई है। आज हम आपसे जानना चाहते हैं कि क्या यहाँ से आलोक मिश्रा चुनाव लड़ रहे हैं?
ये एक बात हम जानते हैं, समाजवादी पार्टी ने ये सीट <coughs> कांग्रेस के खाते में दे दी है। कांग्रेस सीट को चाहती थी, समाजवादी पार्टी नहीं चाहती थी कांग्रेस, लेकिन समाजवादी पार्टी का अपना दावा मजबूत था। लेकिन हम लोगों ने भी, दोनों विधायक, हम और रूमी हसन जी, दोनों लोग गए थे राष्ट्रपति के पास। हम लोगों ने कहा था कि लॉन्ग टर्म के हित को देखते हुए जो निर्णय उचित हो आप लीजिए, हम लोग आपके साथ हैं। तो उन्होंने गठबंधन के हित को देखते हुए सीट कांग्रेस को दे दी है। तो प्रत्याशी कौन होगा ये तय करना कांग्रेस का काम है। उस दिन जब परसों कांग्रेस की सीईसी की मीटिंग के बाद एक लिस्ट चली ग्रुपों में, तो हमको भी लगा ये लिस्ट ऑथेंटिक है। तो ऑथेंटिक है तो मैंने भी अपने साथियों को बताने की गरज से कि मेरे साथी जान जाएं कि ये है, तो इसलिए मैंने उसको कुछ ग्रुप्स में डाली। फिर देखा अभी ऑफिशियल घोषणा नहीं हुई है तो हम लोग रुके हैं, लेकिन जो भी घोषणा कांग्रेस पार्टी की तरफ से होगी उसी घोषणा के हम लोग साथ हैं। तो आलोक जी हों या वो हो, ये कांग्रेस का निर्णय है। हम लोग कांग्रेस के दिए हुए प्रत्याशी को चुनाव लाने की तैयारी हम लोग कर रहे हैं। हम लोगों ने अपना पेपर वर्क पूरा कर लिया है, हम लोगों ने अपने दौरों की तैयारी कर ली है और होली के तुरंत बाद, क्योंकि Kanpur की होली तो आप जानते हैं फेमस होली है और तीस तारीख तक चलेगी गंगा मेले तक। गंगा मेले के तुरंत बाद हम लोग इकतीस मार्च से ही हम लोग फील्ड में दिखाई पड़ेंगे और जो भी प्रत्याशी होगा, देखिए भारतीय जनता पार्टी चुनाव लाती है तो हमने उनसे सीखा है कि वो प्रत्याशी के नाम के बगैर चुनाव शुरू कर देते हैं। हम लोगों ने भी इस बार चुनाव प्रत्याशी के नाम के बगैर शुरू कर दिया है। प्रत्याशी की जैसे ही मोहर लगेगी हम लोग उसकी स्पीड बढ़ा देंगे और हम लोग प्रत्येक मतदाता के घर तक पहुंचने में सफल होंगे।
मुख्यमंत्री दिल्ली के केजरीवाल गिरफ्तार हो जाते हैं, ईडी गिरफ्तार कर लेती है, लगातार आप लोग हमलावर हो रहे हैं, जबकि ये तो एक सरकारी एजेंसी की अपनी कार्रवाई है।
ये लोकतंत्र का सबसे दुर्भाग्यपूर्ण घटना है जब किसी सिटिंग मुख्यमंत्री को इस तरह से गिरफ्तार किया गया है। ये सही है कि हर एक की अपनी शक्तियां हैं, तो राहुल जी की बात को हम सम्मत करते हैं जिन्होंने कहा ये आसुरी शक्तियां हैं। तो हर एक के पास दोनों तरह की शक्तियां होती हैं, अच्छी शक्तियां भी होती हैं, बुरी शक्तियां भी होती हैं। अब कोई बुरी शक्तियों का प्रयोग करने पर आमादा हो, जिसका लोकतंत्र में विश्वास ना हो, जिसका चुनी हुई सरकार में विश्वास ना हो, तो वो ऐसी आसुरी शक्तियों का प्रयोग करेगा। इसकी टाइमिंग को लेकर भी सवाल खड़े हैं। जब आज चुनाव आचार संहिता की घोषणा हो चुकी है, चुनाव सर पर है, नामांकन शुरू हो रहे हैं, ऐसे में ये किया जाए निश्चित रूप से सत्ताधारी दल के भय को दिखाता है। उसको डर है, उसको नहीं मालूम कि चुनाव के बाद वो आएंगे कि नहीं आएंगे, इसलिए सारी कार्रवाई चुनाव के पहले करना चाहता है। अगर इनको डर नहीं होता तो कहाँ जा रहे थे मुख्यमंत्री? अगर कोई सच्चाई होती तो ये चुनाव के बाद भी कार्रवाई कर सकते थे, पर उनके अंदर जो भय व्याप्त है वो भय इनसे ही सब करा रहा है और भय का अंत होना इस बार निश्चित है। जनता भी इनसे भयभीत है और जनता अपना भय निकालेगी और इनको भी सत्ता से निकाल देगी। और ये जो लोकतंत्र के लिए ये जो ये काम कर रहे हैं ये निश्चित रूप से बहुत गलत है और जनता ने मन बना लिया कि इन सारी बातों का जवाब अपने वोट के माध्यम से देगी।
तो सत्ता दल का ये भी कहना है कि जब राम मंदिर बनता है तो आप लोग कहते हो सुप्रीम कोर्ट की वजह से हुआ, जब चंद्रयान जाता है तो इसरो की वजह से हुआ, एशियन गेम्स जीतते हैं तो एथलीट, एथलीट की वजह से हुआ, लेकिन जब केजरीवाल गिरफ्तार होते हैं तो मोदी और मोदी सरकार की वजह से हुआ।
नहीं, हमको तो ये मानना चाहिए सूरज निकलता है तो मोदी जी की वजह से निकलता है, ये चांद निकलता है तो मोदी जी की वजह से निकलता है, ये दिवाली बनती है तो होली मोदी जी की वजह से होती है, होली के रंगों की परंपरा भी मोदी जी ने शुरू करी थी। अगर हम जो भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों की निगाह से देखेंगे तो हिंदुस्तान और दुनिया में 2014 के पहले कुछ नहीं था, पर हम लोग जानते हैं जो संस्थाएं थी जो विकास कर रही थी उनको कमज़ोर किया है, जो ये जो हमारे अपने उपक्रम थे उन सबको निजीकरण कर दिया है, नौजवानों के लिए नौकरी नहीं है, किसानों के लिए एमएसपी नहीं है, महंगाई हद से ज़्यादा बढ़ गई है, रोजगार के साधन मिल नहीं रहे हैं। अब किसी को गाल बजाना हो तो उसका कोई उपाय नहीं है। राम मंदिर हम सबके हृदय में है और राम मंदिर पर चुनाव नहीं लड़े जा सकते, लड़ने नहीं चाहिए। चुनाव जनता की मूलभूत जरूरतों से जुड़े हुए मुद्दों पे ही लड़ने चाहिए, तो उनमें ये साहस नहीं है, इसलिए वो लगातार एक वो फिल्म का डायलॉग था कि दांव दिखाना कुछ और है और लगाना कुछ और है, तो ये धार्मिक दांव दिखाते हैं और लगाते हैं दूसरे दांव। ये इलेक्टोरल बॉन्ड आगे इस पर सवाल क्यों नहीं खड़े हो रहे? इलेक्टोरल बॉन्ड तो अभी भी सुप्रीम कोर्ट ने किया है, ये भी तो सुप्रीम कोर्ट ने किया है, तो सुप्रीम कोर्ट में आस्था रखिए। इलेक्टोरल बॉन्ड में क्यों छुपा रहे हो आप? तो स्विस बैंक के कागज लाने वाले थे और स्टेट बैंक के कागज नहीं दिखा पा रहे आप। तो आपको इलेक्टोरल बॉन्ड भी सफाई देनी पड़ेगी। उसके भी तौर तरीके जो हैं, जिस तरह से वसूली हुई है, रेट्स के बाद लोगों ने पैसा दिया है, पुलवामा के बाद पाकिस्तान से पैसा आया है, लॉटरी वालों से पैसा आया है, बीफ वालों से पैसा आया है, वैक्सीन वालों से पैसा आया है, ये सारी बातों की भी जांच होनी चाहिए। क्या ईडी और सीबीआई इसकी भी जांच करेगी, किसने पैसा दिया, किसको दिया और क्यों दिया, क्या इसकी भी जांच होगी? इसलिए जो मूल मुद्दे हैं उनसे सरकार ध्यान भटकाती है। आखिर में लोगों को धार्मिक जो मुद्दे होते हैं जिसमें लोगों के इमोशन जुड़ा होता है उसकी तरफ ले जाती है, जो मूलभूत ज़रूरतें हैं उनसे भटकाने का काम करती है। पर जनता अब इनकी चालबाजियों को समझ चुकी है और जो केजरीवाल का जो ये गिरफ्तारी है, ये इस ताबूत की ये आखिरी कील है। अब लोगों ने मन बना लिया है कि सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे।
चुनावी आखड़ा है और अखाड़ा है, माफ़ करिएगा, और इसमें कहा जाता है कि दांव दिखाने का कुछ और होता है और चलने का कुछ और होता है। तो आप थे अमिताभ बाजपेयी, जिन्होंने जम के सत्ताधारी दल पर निशाना भी साधा है और एक बात और भी कही है कि जिस तरह से BJP अभी अपनी शक्ल कभी भी नहीं लाती है, वो अपना चुनाव लड़ते हैं, उसी से सीख कर वो भी इस बार Kanpur में ऐसा करने जा रहे हैं। कैमरामैन अनिल के साथ अनुराग अग्रवाल, टीवी नाइन, Kanpur.